Hello student, I am Leelam Chandrakar from department of zoology. आज का हमारा टॉपिक है immunity या फिर इसी को प्रतिरक्षा भी कहा जाता है। तो इसमें देखते हैं इंट्रोडक्शन। immunity मीन्स होता है रेजिस्टेंस या फिर रुकावट, किसके अगेंस्ट? पैथोजेंस के अगेंस्ट। पैथोजेंस यानी कि हार्मफुल एजेंट। पैथोजन ऐसे हार्मफुल एजेंट होते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर एंटर होकर डिसीज़ कॉज कर सकते हैं। पैथोजेंस बैक्टीरिया भी हो सकता है, वायरसेस भी हो सकता है, फंजाई भी हो सकता है या फिर कोई भी पॉइजन हो सकता है, ठीक है। तो ये जितने भी एजेंट हैं वो पैथोजेंस कहलाते हैं क्योंकि ये हमारे बॉडी के अंदर एंटर होकर इन्फेक्शन कॉज कर सकते हैं। तो इसके अगेंस्ट रेजिस्टेंस बहुत ज़रूरी है। हमारी बॉडी की इंटरनल इन्वायरमेंट जो है वो इन सारे पैथोजन से प्रोटेक्ट होती है। उसका रीज़न है हमारी immunity काम कर रही होती है। अगर काम नहीं कर रही होती तो हम बीमार होते हैं, ठीक है। तो immunity का फंक्शन क्या है? इन्फेक्शियस एजेंट के अगेंस्ट रेजिस्टेंस प्रोवाइड करना, ठीक है। इसके अलावा हमारे बॉडी के अंदर कभी-कभी म्यूटेशन आ जाती है। म्यूटेशन की वजह से जो एबनॉर्मली ग्रोथ करना शुरू कर देते हैं, मतलब कि जो सेल है वो एबनॉर्मली ग्रोथ करना शुरू कर देते हैं, उनको कैंसर सेल कहा जाता है। तो ये कैंसर सेल शुरू में ही डिस्ट्रॉय ना किया जाए तो कैंसर डेवलप हो जाती है। तो immunity का काम होता है ऐसे कैंसर सेल जो कि डेवलप होती हैं उनको डिस्ट्रॉय करना। इसके अलावा जो हमारी immunity है, हमारे बॉडी में जो पुराने डेड सेल हैं उनको खाने का भी वर्क करता है, ठीक है। उसके बाद है इम्यून सिस्टम। इम्यून सिस्टम क्या है? तो ऐसा सिस्टम जो immunity प्रोवाइड करती है उन्हें इम्यून सिस्टम कहा जाता है। अब सिस्टम है तो इसमें कुछ सेल, कुछ टिश्यू, कुछ स्ट्रक्चर, कुछ ऑर्गन मिलकर काम कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूट हैं। सबसे इम्पोर्टेंट कंस्टिट्यूट होता है डब्ल्यूबीसी या फिर वाइट ब्लड सेल्स, इन्हें ल्यूकोसाइट्स भी कहा जाता है। डब्ल्यूबीसी के अलावा लिम्फेटिक सिस्टम भी इन्वॉल्व है immunity के अंदर। स्प्लीन एक ऑर्गन है, लिम्फो लिम्फॉइड ऑर्गन। थाइमस एक ग्लैंड होता है, यहाँ मैचुरेशन ऑफ डब्ल्यूबीसी होता है। और बोन मैरो जहाँ पे डब्ल्यूबीसी की सिंथेसिस होती है, ठीक है। तो ये सब एक इम्पॉर्टेंट लिम्फेटिक सिस्टम होता है। उसके बाद है types of immunity. Immunity two type की होती है। फर्स्ट होता है इन्नेट immunity और सेकंड होता है एडॉप्टिव immunity, ठीक है। तो फर्स्ट इसमें देखते हैं इन्नेट immunity को। इन्नेट मतलब ये कुदरती तौर पर आपके बॉडी में प्रेजेंट होती हैं जब आप पैदा होते हैं, ठीक है। और ये स्पेसिफिक नहीं होती, किसी स्पेसिफिक पैथोजन को टारगेट नहीं करती और ये इमीडिएटली वर्क करती है, ठीक है, और हर वक्त काम कर रही होती है।
इन्नेट immunity के कुछ कंपोनेंट हैं जो कि काम करते हैं, जैसे कि फर्स्ट है फिजिकल या फिर केमिकल बैरियर, सेकेंड है फैगोसाइटोसिस या फिर इसी को सेल्यूलर फैक्टर भी कहा जाता है, और थर्ड है एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी, ठीक है। तो फर्स्ट देखते हैं सरफेस बैरियर। सरफेस मतलब कि फिजिकल और केमिकल बैरियर यहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है। जैसे कि स्किन, फर्स्ट है स्किन, तो स्किन एक सरफेस बैरियर है। स्किन से पैथोजन जो है वो एंटर नहीं पा नहीं हो पाते, ठीक है। मतलब कि कोई भी पैथोजन जैसे कि बैक्टीरिया है या फिर वायरस है, वो स्किन से एंटर नहीं हो पाते, ठीक है। तो स्किन जो है वो एक सरफेस बैरियर है जो कि हमारे बॉडी को इन पैथोजन से प्रोटेक्ट करती है। उसके बाद सेकेंड है म्यूकस कोटिंग। हमारे जो ओपनिंग है जैसे कि माउथ, नोज या फिर डिफरेंट ओपनिंग, यहाँ पे म्यूकस मेम्ब्रेन होती है जो कि फिजिकल बैरियर है। उसके साथ पैथोजन जाकर अटैच होती हैं, फिर एक्सक्रिएट हो जाते हैं खांसी के ज़रिए या फिर छींक के ज़रिए, ठीक है। तो थर्ड है इसमें coughing and sneezing. Coughing and sneezing के थ्रू कुछ कुछ पैथोजन जो है वो बाहर हो जाते हैं। मतलब कि कोई भी बैक्टीरिया या फिर वायरस अगर हमारे नाक में घुस रहा है तो वो कफिंग और स्नीजिंग मतलब कि खांसी और छींक के थ्रू बाहर एक्सक्रिएट कर दिए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद फोर्थ है बॉडी टेम्परेचर या फिर फीवर। तो फीवर एक रिस्पॉन्स है हमारी बॉडी का, ये एक अच्छा रिस्पॉन्स है। फीवर में बॉडी का टेम्परेचर राइज करता है, उससे बैक्टीरिया वायरसेस जो है वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पाते। इसके अलावा जब राइज इन टेम्परेचर होते हैं हमारी बॉडी के अंदर तो मेटाबॉलिक प्रोसेस प्रोसेस भी अच्छे से हो रहे होते हैं, जिससे डब्ल्यूबीसी की सिंथेसिस होती है, ठीक है, और ज़्यादा एंजाइमेटिक एक्टिविटी भी होती है। तो फीवर एक अच्छा रिस्पॉन्स होता है immunity के लिए, इम्यून रिस्पॉन्स के लिए, ठीक है। उसके बाद है केमिकल या फिर बायोकेमिकल बैरियर्स, ठीक है। तो स्टोमिक एसिड हो गया, टीयर्स हो गए, सलाइवा हो गया, स्वेट हो गया, ये सब केमिकल बैरियर्स हैं। इसके थ्रू कुछ कुछ पैथोजन जो है वो बाहर एक्सक्रिएट कर दिए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद है सेल्यूलर फैक्टर, तो इसके अंतर्गत फैगोसाइटोसिस और नेचुरल किलर सेल्स आते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट इसमें हम देखते हैं फैगोसाइटोसिस।
फैगोसाइटोसिस एक रिस्पॉन्स है। हमारे बॉडी में स्पेशल टाइप के डब्ल्यूबीसी होती हैं, तो पैथोजन जैसे ही एंटर होते हैं ये उन्हें ईट करने का वर्क करता है, ठीक है, फैगोसाइटोसिस के प्रोसेस के थ्रू। इसे सेल ईटिंग प्रोसेस भी कहा जाता है। इसमें कुछ स्पेशलाइज्ड डब्ल्यूबीसी सेल सेल आ जाते हैं जो कि फैगोसाइटोसिस के अगेंस्ट काम करती हैं, ठीक है। तो ये सेल्स जो है वो बोन मैरो में सिंथेसाइज होते हैं। इसके अंतर्गत आता है न्यूट्रोफिल्स और मोनोसाइट मोनोसाइट्स, ठीक है। ये जो सेल है वो बोन मैरो में सिंथेसाइज होते हैं, बोन मैरो में बनती है। इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे मोनोसाइट्स को। तो मोनोसाइट्स एक स्पेशल टाइप की डब्ल्यूबीसी है जो कि बोन मैरो में सिंथेसाइज होती है और ये ब्लड में पाया जाता है। इनकी क्वालिटी ये होती है कि ये डिफ्रेंशिएट होकर मैक्रोफेज में कन्वर्ट हो सकते हैं, ठीक है। मैक्रोफेज बहुत बड़े सेल होते हैं और ये क्या करते हैं, पैथोजन जैसे ही बॉडी के अंदर एंटर होते हैं ये उन पैथोजन जैसे कि बैक्टीरिया, वायरसेस को ईट करना शुरू करते हैं, ठीक है। ये सब पैथोजन जो है वो उनके लिए फूड होते हैं। मैक्रोफेज जो है वो एक टाइम में हंड्रेड बैक्टीरिया ईट कर सकते हैं। ये बोन मैरो में बन बोन मैरो में बनने के बाद टिश्यू में माइग्रेट करते हैं ताकि कोई पैथोजन आए तो उनको ये ईट कर सके। फिर सेकेंड है न्यूट्रोफिल्स। तो ये most of the time blood के अंदर सर्कुलेट करते हैं, लेकिन जब मैक्रोफेज से सिग्नल आता है, जब कोई पैथोजन बॉडी में एंटर होते हैं तो ये भी उन पैथोजन को ईट करने के लिए उस साइट में पहुंच जाते हैं, ठीक है। तो ये टिश्यू के अंदर जब ज़रूरत हो तो मूव कर सकते हैं। न्यूट्रोफिल माइक्रोफेज होते हैं, छोटे सेल होते हैं। ये एक टाइम में ट्वेंटी बैक्टीरिया ईट कर सकते हैं। ईट करने के बाद ये मर जाते हैं क्योंकि इसके अंदर लाइजोजाइम एंजाइम इतना नहीं होता, जिसकी वजह से ये मर जाते हैं, ठीक है। तो न्यूट्रोफिल की संख्या हालांकि ज़्यादा होते हैं, लेकिन ये मरते भी बहुत ज़्यादा हैं। हमारे डब्ल्यूबीसी का लगभग सिक्सटी फाइव परसेंट सेल जो है वो न्यूट्रोफिल ही होते हैं। तो जब कोई इन्फेक्शन होता है हमारी बॉडी में तो पस बनते हैं वाइट कलर के। तो इसका कारण यही है कि जहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पे न्यूट्रोफिल आकर पैथोजन को ईट करने के बाद खुद भी मर जाते हैं, ठीक है। तो डेड सेल एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाते हैं जहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पे, ठीक है, और वहाँ पे पस बन जाते हैं। उसके बाद है natural killer cell. Natural killer cell kill करते हैं इन्फेक्टेड सेल और कैंसरस सेल को। तो कैंसरस सेल को भी किल करते हैं और इन्फेक्टेड सेल को भी किल करते हैं, ठीक है। इन्फेक्टेड सेल मतलब ऐसे सेल जिनके ऊपर वायरसेस ने अटैक कर दिया, वायरसेस सेल के अंदर वायरसेस जो है वो सेल के अंदर रहते हैं। तो जब इनको सिग्नल जाता है कि इन सेल्स के अंदर वायरसेस हैं तो ये इन सेल को किल, इन, उन सेल्स को किल कर देता है, ठीक है, किल करना शुरू कर देते हैं। उसके बाद सेकेंड टाइप है एडॉप्टिव immunity. तो इसे एक्वायर immunity भी कहा जाता है। एडॉप्टिव immunity ऐसी immunity है जो एक टाइम पर आपकी बॉडी में नहीं है, बट आप उसे एक्वायर करते हैं, उसे बाहरी साधनों से लेते हैं, ठीक है। तो जब आपके बॉडी के अंदर कोई स्पेसिफिक पैथोजन एंटर हुआ है, उसके अगेंस्ट स्पेसिफिक immunity जनरेट हुई है, ठीक है, आपकी बॉडी के अंदर, उसे एडॉप्टिव immunity कहते हैं। और ये स्पेसिफिक होती है, कोई भी एक एजेंट है उसके अगेंस्ट ये काम करती है और एडॉप्टिव immunity में थोड़ा टाइम लगती है, ठीक है। तो एडॉप्टिव immunity टू टाइप की होती है। फर्स्ट होता है एक्टिव immunity और सेकंड होता है पैसिव immunity, ठीक है। एक्टिव immunity कैसे जनरेट होती है? जब कोई इन्फेक्शन एजेंट आपकी बॉडी में एंटर होती है तो बॉडी उस इन्फेक्शन के अगेंस्ट एक्सपोज होती है, ठीक है। एक्सपोज होने के बाद बॉडी की इम्यून सेल उन इन्फेक्शन को रिकॉग्नाइज करना शुरू कर देते हैं कि उनके अगेंस्ट कोई immunity होनी चाहिए, ठीक है। तो फिर बॉडी के अंदर ये immunity क्रिएट होना शुरू हो जाती है। तो इसमें पहला तरीका है एक्सपोजर टू इन्फेक्शन। इन्फेक्शन के बाद immunity क्रिएट होती है। और सेकेंड तरीका है वैक्सीनेशन। अब ये वैक्सीनेशन क्या होता है? तो कोई भी पैथोजन आपके बॉडी के अंदर एंटर किया जाता है और वो पैथोजन हार्मफुल नहीं होता है, आपको किल नहीं कर सकता, लेकिन आपकी बॉडी उसको रिकॉग्नाइज करती है फॉरेन एजेंट से, ये immunity क्रिएट करती है, ठीक है। और जब वो पैथोजन एंटर होता है बॉडी में तो आपकी बॉडी ऑलरेडी इम्यून हो चुकी है। सो वैक्सीनेशन एक एक्वायर immunity है, आप इसे एक्वायर करते हैं और ये बहुत लंबे टाइम तक चलती है, ठीक है। उसके बाद सेकंड है पैसिव immunity. पैसिव immunity मतलब आप बनी बुनाई immunity किसी से लेते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए ट्रांसप्लेसेंटल immunity, जब बच्चा पैदा हो रहा होता है तो प्लेसेंटल मेम्ब्रेन से जो माँ से जो ब्लड एंटर होता है बच्चे के अंदर, उसे ट्रांसप्लेसेंटल immunity कहते हैं। उन ब्लड में कुछ इम्यून प्रोटीन और immunity प्रेजेंट होते हैं। तो जो माँ है जो काफ़ी इन्फेक्शन से इन्फेक्शियस एजेंट से लड़ी है, तो उसकी बॉडी में जो एडॉप्टिव immunity बन चुकी है वे ट्रांसप्लेसेंटल ट्रांसफ़र के थ्रू पास हो जाती है बच्चे के अंदर। इसके ज़रिए बच्चा जो है वो फाइट अप करते हैं अगेंस्ट इन्फेक्शन। लेकिन ये शॉर्ट टाइम के लिए होता है, चार से पाँच महीने के लिए, क्योंकि ये आपकी बॉडी में खुद नहीं बना है, बाहर से आई है। इसे एक्टिव फॉर्म में बॉडी स्टोर नहीं करती। इसके अलावा प्लाज्मा वगैरह, सीरम वगैरह ट्रांसफ्यूजन करते हैं, ये भी immunity की टाइप है, ठीक है। फिर है ब्रेस्ट फीडिंग, बच्चा जो दूध पीता है माँ का, तो ये भी एक पैसिव immunity immunity का टाइप है, ठीक है। मिल्क के अंदर बहुत सारे ऐसे केमिकल एंटर होते हैं, प्रोटीन, एंटीबॉडीज़ वगैरह, जो कि आपके बॉडी को रिक्वायर होती हैं अगेंस्ट पैथोजेंस, ठीक है। तो ये हुआ पैसिव immunity.